क्या हो अगर आपके पेरेंट्स आपको एक डीमन को बेच दें, वो भी सिर्फ दस रुपए के लिए। वेल, यही स्टोरी है हमारे मेन कैरेक्टर iruma की, जिसके साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। वेल, मैंने आप सबकी बातें सुनी और मैं समझ गया कि आप सबको चाहिए लॉन्ग वीडियोस, तो अब से मैं वापस से लॉन्ग वीडियोस बनाना स्टार्ट कर दूंगा, तो आप उसकी टेंशन मत लीजिए। और उसके साथ साथ आपने मुझे कहा कि आपको ये वाले एनिमे के ज्यादा एपिसोड चाहिए, तो मैं वो भी करने वाला हूँ। अभी मैं इस एनिमे के ऊपर ज्यादा फोकस करने वाला हूँ और इसके वीडियोस रेगुलरली अपलोड करूंगा। इसके साथ साथ आपने मुझे कहा था कि आपको विलन वाले एनिमे के भी ज्यादा वीडियोस चाहिए, तो मैं उसके भी वीडियो ज्यादा अपलोड करने वाला हूँ। आपको जो चाहिए आप वो कमेंट कर सकते हो और मैं वैसा ही करूंगा। वेल, इसके साथ साथ मैं आपसे भी एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप प्लीज मेरे वीडियोस को एंड तक देखिए ताकि यूट्यूब इस वीडियो को रेकमेंड कर पाए और लोगों को, और उसके साथ साथ कमेंट भी कर दीजिए ताकि यूट्यूब इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में रेकमेंड कर पाए। वेल, बिना टाइम वेस्ट किए अब बढ़ते हैं हमारे स्टोरी की तरफ। जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि iruma उसके इवल साइकिल में होता है और उसके साथ साथ उसने कालेगो को बोला होता है कि उसको चाहिए द रॉयल वन क्लास। उसके बाद वो उसकी पूरे क्लासरूम के सारे स्टूडेंट्स को लेके जाता है रॉयल वन के सामने और बोलता है कि अब हमें सारे टीचर्स का अप्रूवल चाहिए, और वो कहता है कि इसके लिए हमारा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होने वाला है जैज। उसके बाद iruma जैज को बोलता है कि जैज को जाके कालेगो सेंसे के पास से एक इंपॉर्टेंट चीज चुरानी है। वेल, वो जैज को ही ऐसा क्यों बोलता है? क्योंकि जैज की ब्लड लाइन एबिलिटी होती है जो उसे चीजें चुराने में हेल्प करती है। उसकी ये एबिलिटी उसको एक एक्सरे विजन देती है जिससे उसे मालूम पड़ता है कि किस इंसान ने अपने पास कौन सी चीज छुपा के रखी है, और जो उसके फिंगर्स होते हैं वो पूरी तरह से स्प्रेड हो सकते हैं एक सांप की तरह, तो इसी वजह से वो चोरी करने में एक्सपर्ट है। वेल, उसके बाद iruma और जैज जाते हैं कालेगो सेंसे के पास। iruma कालेगो सेंसे को डिस्ट्रैक्ट करता है। वो उनसे कहता है कि मैं आपको एक फेमिलियर बना के समन करने वाला हूं ताकि आप फेमिलियर बन के इस लेटर पे आपका अप्रूवल दे दो। कालेगो iruma के ऊपर भड़कता है, बोलता है कि ये अनएथिकल वे है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। और इसी वक्त जैज इसका फायदा उठाता है, वो इंपॉर्टेंट चीज चुरा लेता है। उसके बाद iruma और जैज वहां से भाग के निकलने की कोशिश करते ही है कि कालेगो उनको रोक देता है। वो कहता है रुको रुको, तुम कहां भाग रहे हो? तो iruma को लगता है कि लगता है कालेगो ने उन्हें पकड़ लिया है। कालेगो सिर्फ उनसे वो सील मांगता है और बोलता है कि तुम मुझे समन नहीं कर सकते, ऐसा बोल के वो निकल लेता है वहां से। उसके बाद अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि iruma और जैज जाते हैं ये व्हाइट बाल वाली टीचर के पास और उनको बोलते हैं कि उनके पास है कालेगो का पर्सनल डायरी। इससे हमें ये मालूम पड़ता है कि ये जो टीचर है इसको कालेगो के ऊपर क्रश रहता है। iruma उससे कहता है कि इसके अंदर कालेगो ने हर एक चीज लिख के रखा है कि उसकी हॉबीज क्या क्या है, उसे कौन पसंद है, उसे कौन से टीचर के बारे में क्या सोचा है, ये सब उसने लिख के रखा है। तो अगर आपको ये डायरी चाहिए तो आपको आपका अप्रूवल हमें देना पड़ेगा। वो टीचर जो कि कालेगो के पीछे पागल रहती है वो iruma को अपना सील दे देती है अप्रूवल का और उसके बाद वो डायरी ले लेती है। उसके बाद अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि ये लायन जैसे शक्ल वाला बंदा और क्लारा दोनों जाते हैं एक टीचर के पास जो कि होती है नॉलेज वाली टीचर। ये टीचर लाइब्रेरी में बैठी होती है और पढ़ रही होती है और वो कोई एक खतरनाक सी चीज के बारे में बात करने लगती है इनसे। और तभी ये लायन वाला बंदा जिसका नाम एलोसिर होता है ये उसी टॉपिक के ऊपर बात को कंटिन्यू करता है। तो वो टीचर बोलती है वाह तुम्हें इस टॉपिक का नॉलेज है। तो एलोसिर बोलता है हाँ, अगर तुम्हें बात करना है इसके ऊपर तो तुम्हें मुझे तुम्हारा अप्रूवल देना पड़ेगा, उसके बाद ही हम बात करेंगे। तो ये टीचर भी उन्हें अप्रूवल दे देती है और एलोसिर टीचर के साथ रात भर बैठ के बातें करता है उसी टॉपिक पे। मीनवाइल यहाँ पे ये ओल्ड सेज टाइप टीचर बैठा होता है जो कि मैजिक वाला टीचर होता है। ये बैठ के उसके जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं उनको ज्ञान बांट रहा होता है। तभी वहां पे आता है हमारा ये छोटू। ये छोटू बर्ड यहाँ पे आके उससे लड़कियों के बारे में बात करता है और हमें मालूम पड़ता है कि ये जो बुढ़ऊ है ये थोड़ा ठरकी भी है और ये लोग बात करते शुरू करते हैं। लेकिन हमारा छोटू इसको बोलता है कि अगर तुम्हें ये बातें कंटिन्यू करनी है तो तुम्हें मुझे तुम्हारा सील देना पड़ेगा अप्रूवल का, और बुढ़ऊ ऐसा कर देता है। ऐसे धीरे धीरे करके वो लोग एक एक टीचर से उनका अप्रूवल लेते रहते हैं। फिर उसके बाद अगले सीन में हमें, हमें दिखाते हैं कि ये डीमन स्लेयर का नॉक ऑफ वाला बंदा जो कि है गाब गेमोन जिसका नाम है, और उसके साथ साथ ये उड़ने वाला बंदा, दोनों एक साथ बैठते हैं एक जगह पे और जाके वहां पे घास काटते हैं और वहां की पूरी लैंड को खेती करने के लायक बनाते हैं। तो यहाँ पे ये इनकी बॉटनी वाली टीचर आती है और वो भी इनको अप्रूवल दे देती है। वेल फिर अगले सीन में आस्मोडियस जाता है उसके सीनियर के पास और उससे बाकी टीचर्स के बारे में इंफॉर्मेशन निकालता है और ये करने के लिए उसका सीनियर उससे बोलता है कि तुम्हें तुम्हारे फ्लेम्स मेरे सामने यूज करने पड़ेंगे। तो आस्मोडियस iruma के लिए इतना कर देता है। फिर अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि iruma के ग्रैंडपा थोड़ा अपने आप में ताकत लेके आते हैं और उसके पीछे ओपेरा भी थोड़ा डरा डरा रहता है और ये लोग प्लान करते हैं कि अभी लोग जाएंगे और iruma को समझाएंगे कि उसे बुरा बच्चा नहीं बनना है। ऐसा सोच के उसके ग्रैंडपा जैसे ही iruma के रूम में घुसते हैं तो iruma रोने जैसा शक्ल बनाता है और बोलता है ग्रैंडपा प्लीज मुझे आपका अप्रूवल दे दो। तो ग्रैंडपा पिघल जाते हैं और धड़ाधड़ iruma को अप्रूवल दे देते हैं। फिर उसके बाद iruma के ग्रैंडपा iruma से कहते हैं कि iruma प्लीज तुम मेरे साथ एक सेल्फी ले लो। तो iruma फटाक से उसके ग्रैंडपा और ओपेरा सान के साथ एक सेल्फी ले लेता है। ये देख के ग्रैंडपा बहुत खुश हो जाते हैं। वेल स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले आप लोग सब्सक्राइब करो चैनल को यार, अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, क्योंकि हम लोग ये चाहते हैं कि साल के एंड तक हमारे वन लाख सब्सक्राइबर्स हो जाए और वो आपके हेल्प के बिना नहीं हो पाएगा। तो प्लीज अगर आपको मजा आ रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए ताकि आप मेरे चैनल के कोई भी वीडियोस मिस ना कर पाए। फिर उसके बाद iruma अपने क्लासरूम में बैठा होता है और सोचता रहता है कि उसके आगे के प्लान्स क्या है। उसके बाद अभी तक 21 टीचर्स के अप्रूवल आ गए होते हैं और तभी ये क्रोसेल यहाँ पे आती है व्हाइट बाल वाली बंदी और वो iruma को बोलती है कि iruma तुम्हारे पास मेरे लिए कोई काम है तो तुम बताओ, मुझे पता है कि अगर मैं कुरुमी बन जाऊं तो बहुत सारे टीचर्स हमें अप्रूवल दे देंगे, लेकिन मैं ऐसा करने की सोच रही हूँ। तो iruma बोलता है कि तुम ऐसा मत करो क्योंकि ये तुम्हारे लिए अनकंफर्टेबल हो सकता है। फिर iruma बोलता है कि फिलहाल तो ये दो टीचर्स का अप्रूवल लेना बहुत मुश्किल होने वाला है और बाकी टीचर्स का अप्रूवल लेने के लिए तो मैं आमिर से बात कर लेता हूँ क्योंकि स्टूडेंट काउंसिल का तो बहुत ज्यादा इंपैक्ट है स्कूल के ऊपर। फिर हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि शैक्स और जो ये हमारी नेसान है ये लोग मिलकर जाते हैं ये येलो बाल वाले टीचर के पास और ये लोग वहां पे जाके खेलते हैं एक गेम जिसको क्लारा ने बनाया होता है। इस गेम के रूल्स बहुत कंफ्यूजिंग है, ये मुझे खुद नहीं समझ में आए क्योंकि यार इसको क्लारा ने बनाया, तुम क्या ही एक्सपेक्ट कर रहे हो। फिर यहाँ पे ये लोग गेम खेलना शुरू करते हैं। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि दूसरे साइड पे साबनोक जाता है उस टीचर के पास जिसको उसने फर्स्ट डे पे अटैक किया होता है और ये टीचर साबनोक को बोलता है कि अगर तुम्हें मेरा अप्रूवल चाहिए तो तुम्हें मुझसे लड़ना पड़ेगा। और तभी अगले साइड पे iruma करता है कॉल आमेरी को उससे बात करने के लिए। iruma का कॉल देख के आमेरी थोड़ी सी शर्माने लगती है खुशी से। फिर हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे शैक्स ने गेम शुरू कर लिया होता है टीचर के साथ और शैक्स अपना ब्लड लाइन मैजिक यूज करता है। इसके पास ये एबिलिटी होता है कि ये सामने वाले के सेंसेस को कंट्रोल कर सकता है और ये जैसे ही सामने वाले के सेंसेस का कंट्रोल ले लेता है तो वो बंदे का वो सेंस बंद हो जाता है। तो शैक्स सबसे पहले ये टीचर की देखने की एबिलिटी को गायब कर देता है, लेकिन ये टीचर की एबिलिटी होती है लकी हैप्पी, मतलब इसके पास इतना लक है कि ये कभी हार नहीं सकता और ये फटाफट जीतने लगता है शैक्स के सामने। वहीं पे दूसरे साइड पे हमें दिखाते हैं कि ये टीचर ने एक शील्ड बना लिया होता है अपने सामने साबनॉक को रोकने के लिए और iruma जाता है आमेरी के पास बातें करने के लिए और उसका अप्रूवल लेने के लिए। iruma को देख के आमिर शर्माने लगती है, लेकिन वो खुद का कंपोजर को होल्ड करके रखती है। वो कहती है अच्छा तो iruma सही में अपने इविल साइकिल में है। आमिरी अपने मनी मने सोचती है कि उसे फटाफट iruma को अप्रूवल देना है, लेकिन वो एक स्टूडेंट काउंसिल की प्रेसिडेंट है, इसीलिए उसे उसका रोल भी निभाना पड़ेगा। तो वो iruma से पूछते है कि तुम्हें रॉयल वन क्लासरूम क्यों चाहिए, तो iruma उससे बताने लगता है। तभी हमें दिखाते हैं दूसरे साइड पे कि शैक्स असल में जीत गया होता है। तो यहाँ पे वो टीचर बोलता है कि ऐसा कैसे हो गया, मेरे पास तो पूरा लक का एबिलिटी है। तभी वो देखता है कि नेसान के सामने, तो नेसान के पास एबिलिटी होता है फेवरेटिज्म का, कि वो किसी भी बंदे से कोई भी फेवर ले सकती है, और इसी वजह से शैक्स और नेसान यहाँ पे जीत जाते हैं और उन्हें मिल जाता है अप्रूवल ये टीचर का। और यहाँ पे दूसरे साइड पे हमें दिखाते हैं कि साबनॉक ये टीचर के सामने अपने सर पे गिर के माफी मांगता है। तो ये टीचर साबनॉक को देखता है तो बोलता है कि ये बहुत रेयर चीज है कि जब भी कोई भी डीमन अपने विंग्स का रूट दिखाता है सामने वाले को, इसका ये मतलब है कि तुम दिल दिल से मुझसे माफी मांग रहे हो, चलो मैं तुम्हें माफ कर देता हूँ और तुम्हें मेरा सील भी दे देता हूँ। और यहाँ पे iruma आमिर से बात करके उसे समझाता है कि उसे रॉयल वन इसलिए चाहिए क्योंकि उसका करंट क्लासरूम बहुत खराब है, उसके साथ ही साथ उसके जो भी मिसफिट्स दोस्त है वो लोग सब लोग एक स्पेशल टाइप के डीमंस है, तो उनके लिए रॉयल वन ही सबसे बेस्ट क्लासरूम है। और आमिरी तो iruma के प्यार में पागल रहती है, वो उसकी बातों पर ध्यान देती नहीं रहती और वो iruma को ही देखती रहती है। और फिर iruma यूज करता है उसका मास्टर अटैक, वो जाता है आमिर के करीब और उसके आसपास हाथ रख के उसके फेस टू फेस बात करता है। इसकी वजह से आमिरी पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाती है और वो फटाक से iruma को अप्रूवल दे देती है, वो शर्माने लगती है। उसके बाद iruma जाता है अपने क्लासरूम में और बोलता है कि हमें 36 टीचर्स के अप्रूवल मिल चुके हैं, अब बस एक टीचर का अप्रूवल बाकी है जो कि है कालेगो सेंसे। फिर उसके बाद अगले सीन में iruma और उसके सारे दोस्त लोग स्टाफ रूम में बैठे होते हैं कालेगो सेंसे के ठीक सामने, और वो लोग कालेगो सेंसे को बोलते हैं कि देखिए आपके दिए हुए तीन दिन के अंदर हमारे पास पूरे 36 स्टैम्प्स है, अब बस 37 स्टैम्प बचा है जो कि आपका है। और रूल्स के हिसाब से आपने कहा था कि अगर हमने बाकी सब टीचर्स के स्टैम्प ले लिए तो आप आपका स्टैम्प भी हमें दे दोगे, तो चलो अब आपकी बारी है स्टैम्प देने की और रॉयल वन खोलने की। तभी कालेगो उनसे बोलता है रूल्स के हिसाब से तो मैंने यही कहा था कि जब तुम्हें सारे स्टैम्प मिल जाएंगे तो मैं तुम्हें मेरा स्टैम्प दूंगा, और रूल्स तो मैं फॉलो करता ही हूँ। तो ये सुन के iruma और बाकी सब बहुत खुश हो गए। लेकिन तभी कालेगो बोलता है लेकिन तुम्हारे पास तो सारे स्टैम्प्स है ही नहीं, मैंने कहा था कि अगर तुम सारे फैकल्टी का स्टैम्प लोगे तब, तुम तो सिर्फ टीचर्स का स्टैम्प लाए हो। फैकल्टी में आते हैं क्लीनिंग करने वाले लोग, लाइब्रेरियन, कुक, सब लोग आते हैं उसके अंदर, गार्डनिंग की टीम, हर एक इंसान आता है जो कि यहाँ पे काम करता है। तुम्हारे पास उनके तो स्टैम्प नहीं है, तो रूल्स के हिसाब से मैं तुम्हें मेरा स्टैम्प नहीं दूंगा और तुम्हारा रॉयल वन में ट्रांसफर नहीं होने वाला है। वेल, तुमने ये पूरा कर लिया है तो इसीलिए मैं तुम्हें किसी और क्लासरूम में ट्रांसफर दे दूंगा। ऐसा बोल के कालेगो उनका रिक्वेस्ट को डिक्लाइन कर देता है। और ये सुनने के बाद सारे स्टूडेंट्स थोड़े से गुस्सा हो जाते हैं कालेगो के ऊपर और उसे बुरा भला बोलते हैं। फिर उसके वो लोग हताश होकर निकलने ही वाले होते हैं कि तभी ही गेट खोल के आते हैं फैकल्टी के बाकी के लोग, क्लीनिंग वाले आदमी आते हैं, शेफ लोग आते हैं, गार्डनर्स आते हैं, सब लोग घुसते हैं अंदर और बोलते हैं iruma ये रहा तुम्हारा स्टैंप हमारी तरफ से। एक एक करके सब लोग मिलकर iruma को स्टैंप देना शुरू कर देते हैं। तो iruma उनसे पूछता है कि अरे आप लोग को कैसे पता कि मुझे स्टैंप की जरूरत थी और आप लोग ने आपका स्टैंप मुझे क्यों दिया? तो वो लोग बोलते हैं कि iruma जब भी हमें कहीं पे भी हेल्प लगती थी तुम हमेशा वहां पे आते थे और हमारा हेल्प करते थे, और इस वजह से हम सब तुम्हारे बहुत बड़े फैन है और तुम्हारा अच्छा ही चाहते हैं, तो ये लो हमारा स्टैंप तुम्हें मिलता है। और ऐसे करके iruma के पास सारे के सारे स्टैंप्स आ जाते हैं। वेल, फिर उसके बाद iruma जाता है कालेगो के पास और उससे कहता है ये लो, सारे के सारे स्टैम्प्स हमारे पास आ गए हैं, अब आपकी स्टैम्प की बारी है। तो कालेगो खुद के हाथ को बहुत रोकने की कोशिश करता है कि वो स्टैम्प ना दे, लेकिन उसे स्टैम्प देना पड़ जाता है। और इसके साथ ही साथ iruma और उसकी पूरे क्लासरूम को अब अप्रूवल मिल चुका है रॉयल वन में जाने का। फिर अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि पूरा का पूरा स्कूल वहां पे आके बैठा होता है रॉयल वन के सामने, क्योंकि ये एक हिस्टोरिकल मोमेंट होता है कि रॉयल वन खुलने वाला है। सब लोग यहाँ पे आए होते हैं रॉयल वन को खुलते हुए देखते हुए और उसके साथ ही साथ मिसफिट क्लासरूम के सारे बच्चों से मिलने के लिए, क्योंकि सब स्टूडेंट्स हैरान रहते हैं कि उन लोगों ने तीन दिन के अंदर इतना इम्पॉसिबल टास्क को कंप्लीट कर लिया है। फिर वहां पे कालेगो आता है और बोलता है कि iruma तुमने ये टास्क कंप्लीट कर लिया, उसके साथ ही साथ मुझे चेयर डीमन का भी अप्रूवल मिल चुका है, तो अब मैं रॉयल वन को खोलने वाला हूँ। कालेगो असल में गार्ड डॉग होता है यहाँ का। उसका काम ये होता है कि उसको ध्यान देना होता है कि स्कूल के अंदर कोई भी अनजान आदमी नहीं आए, वो एक तरह का यहाँ का सिक्योरिटी वाला आदमी होता है। फिर कालेगो आता है रॉयल वन के सामने और वो वहां से चेन निकालता है और बाकी सब टीचर्स आके ताला खोलते हैं। उसके बाद कालेगो सील को ओपन करता है और रॉयल वन क्लासरूम को खोल देता है। उसके बाद कालेगो घूम के एक स्पीच देना स्टार्ट करता है, लेकिन सारे मिसफिट्स के लोग फटाफट घुस जाते हैं क्लासरूम के अंदर क्लासरूम को देखने के लिए। वो लोग क्लासरूम के अंदर घुसने के बाद इतने एक्साइटेड रहते हैं कि इतना बड़ा क्लासरूम है, यहाँ पे ये है वो है, हर एक चीज देख के वो लोग पागल हो जाते हैं खुशी से। उसके बाद iruma आता है और वो क्लासरूम के अंदर एक गेट और खोलता है और उसके अंदर जाता है। तो वहां पे वो लोग पहुंचते हैं प्रॉपर क्लासरूम में। तो आस्मोडियस बोलता है कि यहाँ पे हमारे प्रीवियस डीमन किंग ने उनका स्पेल यूज किया था इस क्लासरूम को प्रिजर्व करने के लिए और इसीलिए ये क्लासरूम परफेक्ट कंडीशन में है। और उस क्लासरूम के ठीक आगे होता है डीमन किंग का थ्रोन। तो iruma चल के जाता है और वो थ्रोन पे बैठता है और जैसे ही iruma वो थ्रोन पे बैठता है तो सारे के सारे डीमंस शांत हो जाते हैं और iruma को देखते रहते हैं। वो लोग ये सोचते हैं कि iruma यहाँ पे बैठ के बिल्कुल प्रीवियस डीमन किंग की तरह दिख रहा है जो कि था डेलकिरा, और उन सबकी सांसें रुक जाती है ये सीन देख के, क्योंकि उन्हें यहाँ पे फ्यूचर डीमन किंग दिख रहा होता है जो कि कोई और नहीं iruma होता है। फिर उसके बाद अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि iruma वापस सो के उठता है और उसका इविल साइकिल खत्म हो चुका होता है और अलीसान भी उसकी अंगूठी से बाहर निकलते हैं और iruma को बोलते हैं और iruma तुम्हारा इविल साइकिल कैसा रहा? तो iruma अलीसान को पकड़ता है और बोलता है अरे आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? फिर उसके बाद अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि iruma के दादाजी रोते हुए रहते हैं और बोलते हैं कि क्या iruma वापस से ठीक हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ऐसा वो बैठ के सोचते रहते हैं और एक फूल को तोड़ते रहते हैं। और तभी iruma ठीक होके जाता है और बोलता है कि ग्रैंडपा I am sorry कि मैं मैंने आपके साथ ऐसा बुरा बर्ताव किया। और ये देख के उसके ग्रैंडपा बहुत खुश हो जाते हैं और iruma को पकड़ के रोने लगते हैं। उसके बाद iruma स्कूल जाता है और सबसे माफी मांगता है, बोलता है कि मैंने मेरे इविल साइकिल में आपके साथ बुरा बर्ताव किया इसलिए मुझे माफ कर दो। वो आमेरी से माफी मांगता है, लेकिन आमेरी तो आपको पता ही है कि उसके प्यार में पागल रहती है, तो वो तो बिल्कुल बुरा मानती ही नहीं है। फिर वो उसके क्लासरूम में जाता है जो कि होता है रॉयल वन, और उसके सारे दोस्त लोग उसकी टांग खिंचाई करते हैं, उसे परेशान करने लगते हैं कि वो उसके इविल साइकिल में कैसा था। वेल यहाँ तक कि कालेगो सेंसे भी आके वहां पे खड़े रहते हैं और iruma वापस से थ्रोन पे बैठता है और वो लोग एक क्लास फोटो लेते हैं। कालेगो सेंसे खुद iruma को नहीं रोकते हैं थ्रोन पे बैठने से। वेल इसके साथ साथ मैं ये वाले एपिसोड को यहाँ पे एंड करता हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए वीडियो को, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आप नए हो चैनल पे तो, और उसके साथ साथ कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और तो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि और लोग इस वीडियो का मजा उठा सके। आज के लिए मेरी तरफ से बस इतना ही। मेरा नाम है sasbekt और मैं बात करूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।